Hello friends, competition community के CG SI prelims program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं हमारे फिजिक्स के दूसरे महत्वपूर्ण लेक्चर्स को, जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि यहाँ पे हम फिजिक्स के अलग अलग क्षेत्रों से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के लिए लेकर आए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। इसे सॉल्व करने का प्रयास करिए। क्वेश्चन दिख रहा है कि ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है, the nature of sound wave is it a transverse या अनुप्रस्थ होती है, अनुदैर्ध्य होती है, अप्रगामी होती है, विद्युत चुंबकीय तरंग होती है। इस प्रकार के प्रश्न को सॉल्व करने के लिए आपको एक कंसेप्ट की जरूरत पड़ेगी। वो कंसेप्ट मैं पहले बता देता हूं। जब हम तरंगों की बात करते हैं, वेव की बात करते हैं, तो दो प्रकार की वेव होती है। एक होता है मैकेनिकल वेव या यांत्रिक तरंग, ठीक है, और दूसरा होता है अयांत्रिक तरंग या फिर कहते हैं इसे नॉन मैकेनिकल वेव, ठीक है। इसे हम कहेंगे मैकेनिकल वेव और इसे कहेंगे नॉन मैकेनिकल वेव, ठीक है। अब ये जो यांत्रिक तरंग अयांत्रिक तरंग है, क्या होती है? जो अयांत्रिक तरंग को हम विद्युत चुंबकीय तरंग भी कह देते हैं, ठीक। एक बात ध्यान रखिएगा, मतलब अयांत्रिक तरंग और विद्युत चुंबकीय तरंग एक ही है। ऐसे तरंग जिसको एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए कोई माध्यम की जरूरत नहीं पड़ती, तो वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है अयांत्रिक तरंग या नॉन मैकेनिकल वेव। जैसे प्रकाश की किरणें, ठीक है, प्रकाश की किरणें, सूर्य प्रकाश जो है सूर्य से पृथ्वी तक आती है, बीच में तो वैक्यूम आता है, निर्वात आता है, उसके बावजूद वो पार करके आता है, जबकि हमको पता है कि वैक्यूम में तो कुछ भी नहीं होता, नथिंग, उसके बिना माध्यम में वो ट्रेवल करके आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि प्रकाश जो है एक विद्युत चुंबकीय तरंग है या अयांत्रिक तरंग है। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा ध्वनि तरंग यानी कि साउंड वेव। तो साउंड वेव आपको पता है एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए हमारे पास क्या है, माध्यम जरूरत पड़ेगा ही। तो यहाँ माध्यम जरूरत पड़ेगा, इसलिए उसे क्या कहते हैं, अयांत्रिक तरंग कहते हैं, सॉरी यांत्रिक तरंग कहते हैं। तो ध्वनि तरंग क्या हो जाएगा, मैकेनिकल वेव हो जाएगा। अब इसका आंसर क्या है, ध्वनि तरंग। अच्छा, यहाँ पे दिया हुआ मैकेनिकल वेव दिया ही नहीं है, यहाँ पे दिया हुआ अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य। तो घबराइए मत, यहाँ पे दो बातें समझिए। यांत्रिक तरंग दो प्रकार की होती है, पहला होती है अनुप्रस्थ या ट्रांसवर्स, दूसरा होती है अनुदैर्ध्य या लॉन्गिट्यूडनल। तो ध्वनि तरंग हमेशा याद रखिएगा ये लॉन्गिट्यूडनल होती है, यानी कि तरंग संचरण की दिशा माध्यम के कणों की दिशा के लंबवत होती है, लॉन्गिट्यूडनल होती है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। एक बात क्लियर क्लियर याद रखिएगा, एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है या नहीं है समथिंग। तो बिल्कुल यही कंसेप्ट याद रखिएगा, सीधा लॉजिक लगाना है। क्या माध्यम या मीडियम रिक्वायर्ड पड़ रही है क्या एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए?
अगर नहीं पड़ रही है तो सीधा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होगा। और साउंड वेव ऐसी चीजों में जैसे कि ठोस, द्रव, गैस, सॉलिड, आपके लिक्विड, फ्यू और गैस में तीनों में अलग अलग उसका क्या स्पीड होता है, उसमें यहाँ पे जाने के लिए, ट्रैवल करने के लिए उसकी रिक्वायरमेंट ही पड़ जाती है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि है ना, निम्न द्रवों में ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है, किसमें तेज यात्रा करती है? ठीक है, जिसमें देखते हैं हमको सॉलिड, लिक्विड और गैस दिया हुआ है। तो यहाँ पे स्टील, स्टील मतलब सॉलिड है तो ये सॉलिड हो गया। वायु मतलब ये तो क्या हो जाएगा, एयर है, एक प्रकार गैस कह सकते हो आप, है ना। वैक्यूम मतलब कुछ भी नहीं है, इसमें तो ट्रेवल ही नहीं करता। और जल ये तो लिक्विड है। तो सबसे ज्यादा किसमें होती है? तो सबसे ज्यादा होती है ठोस में, उसके बाद होती है द्रव में और उसके बाद होती है गैस में। तो ये तीन बातें आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, सॉलिड है तो स्टील हो जाएगा। क्लियर हो गया आप सभी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कि प्रतिध्वनि या रीजन ऑफ इको क्या है। ठीक है, इको समझते हैं, जैसे किसी पहाड़ पर्वत के पास जाते हैं या किसी बंद कमरे में आप जाते हैं, आप कोई भी आवाज़ प्रोड्यूस करते हैं उसका आपको रिफ्लेक्शन सुनने को मिलता है, सेम आवाज़ उधर से आती है, उसे हम कहते हैं प्रतिध्वनि या इको कहते हैं। तो वो चीज़ें दीवार, जैसे यहाँ आप एक बंद कमरे में हॉल में हैं, यहाँ आप खड़े हैं, आवाज़ करते हैं, तो ये यहाँ से क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्ट होके आएगी। ठीक है, वापस अपने कानों तक आएगी, है ना, अलग अलग एंगल से। तो यहाँ पे ध्वनि, प्रतिध्वनि का कारण क्या होना चाहिए, ऑब्वियसली यहाँ पे होना चाहिए रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। इसमें ये गलत है, है ना, इसमें कोई अवशोषण वाली, अवशोषण तो होता है, कॉस्टिक वगैरह होगा, कुछ एब्जॉर्ब जरूर होगा, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो रिफ्लेक्ट होके आएंगी, परावर्तित होके आएंगी। अगर यहाँ एकॉस्टिक ज़्यादा रख देंगे तो हो सकता है एब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो और रिफ्लेक्ट होके ना आए, जैसे कि आप सिनेमा हॉल वगैरह में देखते हैं, चीज़ें आपको सुनाई देती है लेकिन दीवार से आपको वापस से वो आवाज़ नहीं सुनाई देती, क्योंकि वहाँ एकॉस्टिक यानी कि एब्जॉर्प्शन करने वाले क्या है, चीज़ें लगी होती हैं। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, उसका कारण क्या है, ध्वनि का परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस प्रकार की तरंग का उपयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? Which one of the following type of wave is used in the night vision equipment? तो नाइट विजन के लिए आपको समझना होगा क्या है options. Radio wave, radio wave जो होती है बेसिकली ये कम्युनिकेशन, संचार वगैरह में प्रयोग की जाती है, लेकिन यहाँ नाइट विजन की बात की जा रही है। देखते हैं तो यहाँ पे संचार वगैरह के लिए कम्युनि रेडियो, टीवी, टेलीकॉम, ये सब चीज़ के लिए इसकी ज़रूरत पड़ती है। माइक्रोवेव भी आप जानते हैं, जो खाना पकाने वगैरह में माइक्रोवेव यूज़ किया जाता है, सूक्ष्म तरंग। एक्चुअल में रेडियो वेव भी क्या है, दीर्घ रेडियो वेव और शॉर्ट रेडियो वेव भी होती है, लेकिन आप ये संचार में मुख्यतः उपयोग किया जाता है। इसका आंसर है अवरक्त तरंग, इंफ्रारेड वेव, है ना, जो जिसका क्या है तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ ज्यादा होता है। तरंग दैर्ध्य समझते हैं, जिसमें कि दो श्रृंग या दो गर्त, जैसे कि ये गर्त है ये वाला और ये वाला गर्त, तो दो गर्त या दो श्रृंग, दो रिज या दो फरो के बीच की दूरी को हम कहते हैं तरंग दैर्ध्य कहते हैं। जिसका तरंग दैर्ध्य ज्यादा होगा तो ज्यादा दूरी ट्रेवल करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे नाइट विजन में क्या प्रयोग किया जाता है? अवरक्त प्रकाश जो है इसमें उपयोग किया जाता है, इंफ्रारेड उपयोग किया जाता है, और आसानी से ये क्या है, चीजों को पार करके चला जाता है। जैसे एक दीवार है, आपके सामने सीमेंट की दीवार है, तो वहां हो सकता है आपका कोई प्रकाश चीजें आसानी से नहीं जा पाए, लाइट एक जगह से दूसरे एरिया में नहीं जा पाए, है ना, एक दीवार को दूसरी दीवार के दूसरे सिरे में नहीं जा पाए, लेकिन यदि वहां पे रेडियो वेव, यहाँ पे इंफ्रारेड यूज करते हैं तो आसानी से वो क्या करेगी, तो वो ट्रैवल करके पार करके चली जाएगी, ठीक है। इसलिए क्या है, दीवार गर्म हो जाती है। कोई भी चीजें गर्म क्यों होती है? इसके कारण होती है, इंफ्रारेड के कारण होती है। ये कहाँ से आती है? ये सनलाइट में होती है। सूर्य प्रकाश में तीन किरणें मुख्यतः आप याद रखे रहेगा, अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी किरणें, दूसरा दृश्य प्रकाश यानी विजिबल रेज जिसके कारण हम एक दूसरे को देख पा रहे हैं, और तीसरा होता है जो गर्मी हमको महसूस होती है सनलाइट के कारण या एटमॉस्फेयर में जो भी गर्मी होती है वो अवरक्त प्रकाश के कारण होती है, इंफ्रारेड के कारण होती है। ये बातें क्लियर हो गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं कि ध्वनि तरंगे नहीं चल सकती, किसमें नहीं चल सकती? अभी मैंने आपको आंसर किया ही था, ठीक है। यहाँ पे किसमें? सॉलिड में चल सकती हैं, लिक्विड में भी चल सकती हैं, गैस में भी चल सकती हैं, निर्वात में नहीं चलती क्योंकि ये मैकेनिकल वेव है, यांत्रिक तरंग है। क्लियर हो गया आप सभी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है, the nature of light radiation क्या होती है? तरंग के समान बिल्कुल होती है, कण के समान ये भी होती है। न्यूटन का कणिका सिद्धांत इससे होता है। वेव जो है पूरा आपका पूरा प्रकाश, प्रकाशिकी आप पढ़ते हैं ना, तो प्रकाशिकी यानी ऑप्टिक्स, विज्ञान की वह शाखा जिसमें प्रकाश की किरणों का अध्ययन किया जाता है, ऑप्टिक्स या प्रकाशिकी कहलाता है। ये दो, इसके दो ब्रांचेस हैं, एक है रे ऑप्टिक्स, एक दूसरा होता है वेव ऑप्टिक्स। रे ऑप्टिक्स मतलब किरण प्रकाशिकी और आपका क्या है वेव ऑप्टिक्स मतलब तरंग प्रकाशिकी, है ना। दोनों की प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करने के लिए ये दोनों जो है science के ब्रांचेस आए हैं, तो ये दोनों की तरह कार्य करता है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? C is the right answer. इसमें तरंग और कण दोनों के जो है के समान कार्य करता है। ये बात क्लियर हो गई आप सभी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं क्या है। सूर्य ग्रहण तब होती है जब सोलर एक्लिप्स ऑकर्स when. सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के बारे में आप बस एक बात याद रखिएगा, वैसे तो इसे और डिटेल में भी पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे सीधा मैं क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताने का प्रयास करता हूँ, है ना। यहाँ पे याद रखिएगा, सूर्य SME से याद रखना ये क्या है, सूर्य ग्रहण, और SEM से याद रखना ये क्या है, चंद्र ग्रहण, ठीक है। तो SME क्या है, सन मून अर्थ, ठीक, ये क्या हो जाएगा, सूर्य ग्रहण। तो देखते हैं यहाँ पे सूर्य ग्रहण पूछा है, सूर्य ग्रहण पूछा है तो यहाँ पे सीधा चंद्रमा बीच में हो, पृथ्वी बीच में हो, सूर्य बीच में हो और सूर्य चंद्रमा पृथ्वी एक रेखा में, बृहस्पति उस रेखा में ना हो, ठीक है, ये पूछा है। तो देखते हैं यहाँ पे एम है मतलब सूर्य ग्रहण का मून, ठीक है, तो मून कहाँ पे है, ये है आपका ऑप्शन है चंद्रमा बीच में हो तब क्या है, सूर्य ग्रहण होती है, है ना, मतलब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा होती है तो क्या होता है, सूर्य ग्रहण होता है। इसे एक्सप्लेन भी किया जा सकता है डिटेल में, लेकिन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप इस प्रकार याद रखेंगे, सेम मतलब चंदा और सेम SME मतलब सूर्य, इस प्रकार से याद रखेंगे अगर आपके पास समय कम है तो, अदरवाइज इसका कंसेप्ट भी हम पढ़ सकते हैं। क्लियर हो गया? क्योंकि चंद्रमा का खुद का प्रकाश नहीं होता, सूर्य से आने वाली किरणों के बीच में क्या है, हम पृथ्वी पे हैं, हम कहाँ हैं, मान लो आप सूर्य ग्रहण को देखना चाहते हैं तो आप क्या है, पृथ्वी पर है, मतलब अर्थ में, बीच में अवरोध कौन पैदा कर रहा है, मून पैदा कर रहा है, और क्योंकि मून का खुद का कोई प्रकाश होता नहीं है तो सूर्य के आने वाली जो किरणें हैं, इधर से जो भी किरणें आ रही हैं उनके बीच में ये अवरोध बन जाता है। जितने एरिया में अवरोध या बैरियर बन रहा है उतने एरिया नहीं दिखता, वो एरिया ब्लैक स्पॉट, काला धब्बा दिखता है, और इसके कारण हमको लगता है कि सूर्य ग्रहण हुआ है। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और चंद्र ग्रहण होगा तो चंद्र ग्रहण में भी उसी सूर्य प्रकाश का ही हम सीधा उपयोग करेंगे। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। कैसे होता है चलो मैं बता देता हूं, रहा नहीं जा रहा मुझे। ठीक, देखिए सूर्य से प्रकाश की किरणें निकलेंगी, हम कहाँ पे हैं, हम तो पृथ्वी में हैं, बीच में हैं। अब यहाँ पे है सूर्य का प्रकाश इधर से इधर जा रहा है, और आपको पता है कि चंद्रमा का खुद का प्रकाश नहीं होता, वो सूर्य के प्रकाश के कारण चमकता है। तो बीच में हम आ रहे हैं, मतलब हमारी पूरी पृथ्वी आ रही है, तो इतने भाग में चंद्रमा तक सनलाइट नहीं पहुंच पाता, तो ऐसा लगता है कि चंद्र ग्रहण हो गया, क्योंकि वहां पे सूर्य प्रकाश पहुंचता तो वो चमकता, लेकिन हम बीच में पृथ्वी आ जा रही है, इस कारण सूर्य की किरणें चंद्रमा तक नहीं पहुंच पाई, नहीं पहुंच पाई तो वो नहीं दिख रहा है, मतलब वो चंद्र ग्रहण हो गया हम कहते हैं, लूनर एक्लिप्स हो गया कहते हैं। क्लियर हो गया? तो आपको जल्दी याद रखना हो तो SEM same मतलब चंदा, ऐसा कह सकते हो लॉजिकली निमोनिक्स के तौर पे, और SME मतलब सूर्य याद रख लेना। क्लियर हो गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती हैं तो ये किसमें कौन सी घटना होती है भाई, अपवर्तन होती है, यानी कि रिफ्रैक्शन होती है। ठीक, तो यहाँ पे क्या होती है, प्रकाश की किरण विरल से सघन, यानी कि रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाती है। तो यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि मान लो दो इस प्रकार माध्यम है, यहाँ पे पूछा है विरल माध्यम, तो ये आपको यहाँ पे लिख लेंगे विरल, और दूसरा होता है यहाँ पे सघन। ठीक है, तो जब प्रकाश की किरणें जाती हैं, प्रकाश की किरणें गई इस प्रकार, तो जाने के बाद जैसे वो सघन माध्यम में जाती हैं तो वो क्या है, अभिलंब की ओर झुक जाती हैं। ठीक है, अभिलंब की ओर झुक जाती हैं।
और अगर वो सघन से विरल में आती है तो यहाँ क्या होती है, ये काफी दूर हट जाती है, ठीक। तो सघन से विरल जाएंगे, सघन से विरल जाएंगे तो अभिलंब से दूर हटना, और विरल से सघन जाए तो अभिलंब की ओर झुक जाना, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। इसे और थोड़ा सा एक्चुअल में ये रिफ्लेक्शन बना नहीं है, लेकिन आपको उसको एंगल के आधार पे समझाएंगे तो इस बात को क्लियर आपको समझ में आएगा। तो सघन माध्यम से विरल माध्यम से सघन जा रही है तो क्या है, अभिलंब की ओर झुक जाएगी। ऑप्शन देख रहे हैं B is the right answer, है ना। Leans toward the normal, तो अभिलंब की ओर झुक जाती, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक। अभिलंब से दूर हट जाती अगर वो उल्टा होता, सघन से विरल होता तो, ठीक। तो ये B is the right answer. Next question देखते हैं हम, इंद्रधनुष का कारण क्या है? इंद्रधनुष किस कारण से बनता है? इंद्रधनुष बनता है अपवर्तन और विक्षेपण के कारण। देखिए विक्षेपण भी होता है, अपवर्तन भी होता है, लेकिन परावर्तन भी होता है। तो पहला, दूसरा, तीसरा सब गलत हो जाएगा। परावर्तन होता है, परावर्तन, उसके बाद अपवर्तन, है ना, इसी का एक भाग होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है, है ना। एक्चुअल में यहाँ पे देख रहे हैं कि अपवर्तन के अंदर हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन वो एक्चुअल में वहाँ परावर्तन वाली कोई, अपवर्तन वाली कोई घटना होती नहीं है, इसलिए हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन कह देते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? D is the answer, where the refraction, reflection, total angle reflection and dispersion सभी चीजें होती हैं। अपवर्तन, परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, विक्षेपण सभी होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। ये रेनबो जो होता है दो प्रकार का होता है, प्राइमरी और सेकेंडरी, ठीक है, प्राथमिक और द्वितीयक, है ना, ये बात आप ध्यान रखिएगा। प्राइमरी सेकेंडरी में कई बार डिफरेंस भी पूछ लेता है, ठीक, फिलहाल मैं उसे नहीं बता रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मृग तृष्णा का क्या उदाहरण है? मृग तृष्णा यानी कि मिराज, क्या है इसका आंसर? अपवर्तन के कारण होती है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण, या फिर डिफ्रैक्शन यानी विवर्तन के कारण, ठीक है। तो मृग तृष्णा या फिर मिराज की जब हम बात करते हैं, ये that is the perfect example of total internal reflection, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए दो शर्तें होनी चाहिए, होती है, ठीक है, जिसमें कि पहला क्या है, ये हमेशा क्या है, सघन से विरल की ओर जाना चाहिए। तो सघन से विरल की ओर जब जाती है तब क्या है, आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन की पहली शर्त पूरी होती है, ठीक है। दूसरा है ना, इसमें जो है, जो क्रांतिक कोण कहते हैं, क्रिटिकल एंगल जो कहते हैं, इस क्रांतिक कोण का यहाँ पे रोल होता है, क्रांतिक कोण और आपतन कोण। तो इसमें आपतन कोण, इंसिडेंट एंगल है ना, इंसिडेंट एंगल का मान क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए।
टोटल एंगल रिफ्लेक्शन की दो शर्तें, पहला प्रकाश की किरणें हमेशा डेंसर टू the rarer, सघन से विरल जानी चाहिए। दूसरा है कि इंसिडेंट एंगल क्रांत जो है इसमें आप कहते हैं आपतन कोण का मान यहाँ पे क्रांतिक कोण के मान से ज्यादा होना चाहिए। तो ये होता है आपका टोटल एंगल रिफ्लेक्शन की जो है शर्त होती है। क्लियर हो गया आप सभी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। ये है प्रकाशिक फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ये ऑप्टिकल फाइबर जिसके द्वारा आप फास्ट इंटरनेट यूज करते हैं, इंटरनेट इसके बिना जो है लगभग अधूरा है, नहीं चल सकता। इतना फास्ट ऑप्टिकल फाइबर के कारण ही हम इंटरनेट यूज कर पा रहे हैं, क्योंकि इस प्रकार ऑप्टिकल फाइबर होती है, जितना इनपुट दो उतना आउटपुट निकलती है। जैसे यहाँ पे सनलाइट गई इस प्रकार, इधर देखते हैं मान लो इनपुट यहाँ पे 100 दिए हैं तो आउटपुट भी 100 मिलेगा, मतलब ऊर्जा का क्षय नहीं होता है ना। तो प्रकाशिक फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करती है, तो ये होती है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल एंगल रिफ्लेक्शन। ठीक है, ये ऊपर दोनों एग्जाम्पल जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे एक ही स्लाइड में लिया है, याद रखिएगा। ठीक, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer. Next question की ओर मूव करते हैं, जिसमें कि हमको कुछ और प्रश्न आपके काम के मिलेंगे, जिसमें आपको यहाँ पे देख रहे हैं कि जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्या चीजों में चेंजेस हो रहा है। तो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब जाती है तो क्या होता है, ऑप्शन देख रहे हैं। ऑप्शन है कि तरंग दैर्ध्य समान बनी रहती है, वेवलेंथ, आवृत्ति समान, आवृत्ति बढ़ जाती है, तरंग दैर्ध्य बढ़ जाती है। तो सबसे पहले एक बात ध्यान रखिएगा कि ये जो वेवलेंथ का बात मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, ये दो रिज या दो फरो के बीच की दूरी को कहते हैं हम वेवलेंथ कहते हैं। तो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब जाती है तो इसके जो है वेवलेंथ क्या होती है, इसमें चेंजेस देखने को मिलता है। ठीक, तो समान तो बनी नहीं रहती, तो पहला ऑप्शन गलत। क्योंकि ये वेवलेंथ क्यों ऐसा चेंज हो रहा है, क्योंकि ये क्या होता है, माध्यम के परावर्तनांक सॉरी अपवर्तनांक पर ये डिपेंड करता है, इसलिए क्या इसके क्या है आपके वेवलेंथ वगैरह में चेंजेस हो जाता है। ठीक है, तो अपवर्तनांक के कारण जो है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के कारण जो है ऐसा होता है। अब आवृत्ति जो होती है वो माध्यम पर डिपेंड नहीं करती है, इसलिए इसकी फ्रीक्वेंसी is same. तो आंसर बी, ये क्या है, बी इसका सही उत्तर है। और बाकी देख रहे हैं इसमें फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, ये गलत है, इसमें जो है भी बढ़ जाती है, ये भी गलत है, तो B is the right answer. ये बातें क्लियर हो गई आप सभी को। चलिए अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पे देखिए कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य के लाल होने का कारण क्या है। आप सभी को पता है, ये बहुत आसान सा प्रश्न है, जिसमें कि हम कहते हैं, क्या कहते हैं, scattering of light, scattering of light या फिर कहते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन, इसका सही उत्तर है, जिसमें कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय में हमको क्या होती है, वो लाल दिखाई देती है। क्लियर हो गया आप सभी को। अब इसके बाद देखते हैं इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है।
तो जिसका वेवलेंथ जो है, जिसका वेवलेंथ क्या होती है, ज्यादा होती है, और जिसका वेवलेंथ कम होता है, इस पर ये सीधा सीधा जोड़ दीजिए। वेवलेंथ ज्यादा तो उसका विक्षेपण क्या हो जाएगा, विक्षेपण कम, और अगर वेवलेंथ कम तो विक्षेपण ज्यादा। ठीक है, तो यहां पे देखिए सूर्य के यहाँ पे क्या दिया हुआ है, लाल कलर। दो कलर को हमेशा याद रखिएगा, बैजानी हप्पी नाला या वेबजियोर में लाल रंग और बैंगनी रंग। और इसमें लाल रंग का जो है, इसमें क्या देख रहे हैं कि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य क्या होता है, ज्यादा होता तो इसका विक्षेपण कम होगा। और अगर बैंगनी रंग कह रहे हैं, इसका वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य क्या होता है, कम होता है, तो इसका विक्षेपण ज्यादा होता है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा that is the A is the right answer. Clear हो गया आप सभी को। चलिए अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चन है कि पिछली साइड के ट्रैफिक को देखने के लिए ऑटोमोबाइल में किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग किया जाता है, अवतल, समतल, उत्तल या फिर समतल या फिर कन्वेक्स। यहाँ पे जो आपकी, जैसे आप बाइक चलाते हैं या स्कूटी चलाते हैं तो आपके साइड में या कार के भी साइड में हम देखते हैं इस प्रकार का एक छोटा आपका मिरर होता है। तो ये जो मिरर होता है, जैसे आपकी आप गाड़ी चला रहे हैं, सामने आप गाड़ी चला रहे हैं तो आपके पीछे तो एक बड़ा ट्रक, बड़ी बस या बड़ी कार हो सकती है, लेकिन उतने छोटे से क्या है आपके आईना में, मिरर में आ जाता है, जिसमें कि वो वस्तु का जो है छोटा इमेज और सीधा इमेज बताता है। तो वो उसका उत्तर क्या हो जाएगा, D is the right answer, जिसमें कन्वेक्स लेंस यूज करते हैं, ठीक है, कि साइड में। लेकिन अगर उसी हेडलाइट के, उसी गाड़ी के हेडलाइट की बात करते हैं, सामने क्या लगा होता है, तो वो होता है आपका अवतल। ठीक है, सामने जो लगा होगा लैंप के सामने आपका हेडलाइट में जो होगा वो अवतल, और जो आपके साइड मिरर में जो होगा, पीछे की चीजें आपको देखने के लिए यूज की जा रही है, वो होगा आपका कन्वेक्स यानी उत्तल। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि मानव आंख की रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है। तो कैसा प्रतिबिंब बनता है, तो यहाँ पे देखना कि वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है, वास्तविक सीधा है ना। तो वास्तविक जो होगा कभी भी वो सीधा नहीं बनता, हमेशा उल्टा बनेगा। तो वास्तविक के साथ तो आप यानी रियल इमेज ऑलवेज क्या इन्वर्ट बनता है। तो एक पेयर तो ये आपको मिल गया, ठीक है, एक लॉजिक ये भी हिसाब से बना सकते हैं। दूसरा, आभासी हमेशा क्या होता है, सीधा अपराइट होता है, तो ये भी गलत हो गया। और आभासी और सीधा, वर्चुअल एंड अपराइट, तो यहाँ पे दो ऑप्शन में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, क्योंकि आपके मानव आंख की रेटिना जो है आभासी नहीं होती, वो रियल इमेज, वास्तविक इमेज होती है। तो आप ये टिक कर सकते हैं। क्यों टिक कर सकते हैं, यहाँ रियल इमेज तो बन रही है, वास्तविक इमेज, और उसका सही पेयरिंग भी हुआ है, सही जोड़ी भी बना है कि वास्तविक इमेज हमेशा उल्टा होता है, इन्वर्टेड होता है। तो A is the right answer, है ना। तो ये आंसर आपको क्लियर हो गया 16 का।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पे देख रहे हैं कि डायप्टर किसकी इकाई है, किसकी इकाई है? लेंस की क्षमता की। Yes, this is the right answer. Lens की क्षमता या पावर के लिए हम यूज करते हैं, डॉक्टर ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट जो है यही चीजें डी लिख देते हैं। देखना कोई भी जो होगा उसके बाद अगर कितने पावर का लेंस चाहिए तो 1.5 D या 1D या 2D इस टाइप से लिख देते हैं। प्लस और माइनस वो अलग चीज है, वो तो अवतल और उत्तल जो है कौन सा लेंस यूज किया जा रहा है उसके लिए होता है, लेकिन डी जो होती है उसकी क्षमता लेंस की क्षमता के लिए होती है, प्रकाश की तीव्रता की नहीं होती, लेंस की फोकस दूरी की नहीं होती, ध्वनि का यहाँ पे कोई रोल ही नहीं है। ठीक है, तो A is the right answer. तीन मूल तरंग क्या है? There are three basic colour या फंडामेंटल कलर। GRB से याद रखेंगे, GRB, तो GRB green red blue. देखते हैं क्या जी है ये, बाकी RB है, बाकी येलो नहीं है। उसके बाद blue yellow red, blue red green, yes GRB, ठीक। तो C is the right answer. ये मूल करण है, फंडामेंटल कलर्स हैं, ठीक है। उसके बाद जो है बाकी कलर्स उसके द्वारा बनते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर करने का प्रयास करिए, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। क्या पूछा जाता है देख रहे हैं कि दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है। Which lens is use the glasses of the person suffering for hypermetropia, जिसमें कि दूरदृष्टि दोष यानी हाइपरमेट्रोपिया में दूर की वस्तुएं दिखाई देती हैं और पास की दिखाई नहीं देती। तो पास की दिखाई जो नहीं देती उसके लिए क्या यूज किया जाएगा, है ना। तो पास की चीजें दिखाई नहीं देती, दूर की दिखाई देती है, इसे कहा जाता है हाइपरमेट्रोपिया। तो ऑप्शंस क्या है? उत्तल लेंस, अवतल लेंस, समतल लेंस, समतल अवतल उत्तल लेंस। तो यहाँ पे तो सी और डी ऑलरेडी गलत होगा, उत्तल और अवतल में आपको एक आंसर समझना होगा। तो चूंकि दूर की वस्तुएं क्या होती हैं, दिखाई देती हैं, पास की वस्तुएं दिखाई नहीं देती हैं, तो इसलिए हम हाइपरमेट्रोपिया में उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, कन्वेक्स लेंस का प्रयोग करते हैं। जबकि अगर निकट दृष्टि दोष होता, मायोपिया होता, तो मायोपिया में हम कनकेव लेंस यूज करेंगे, जिसमें हमको क्या है, पास की वस्तुएं जो हैं वो दिखाई नहीं देती, दूर की दिखाई देती। ये बात क्लियर हो गई आप सभी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, last question of today's session, जिसमें कि यहाँ पे देख रहे हैं कि एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध हमेशा याद रखना अनंत होता है, इनफाइनाइट होता है, ठीक है। तो आज हमने कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न देखा। नेक्स्ट सेशन में कुछ एक और हमारे लिए एक ऐसा संग्रह होगा जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से फिजिक्स के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न संग्रह के साथ हम उसे लेकर आएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। किसी भी प्रकार का डाउट है आज के सेशन में तो कमेंट बॉक्स में जरूर भेजिए। Thank you so much, have a nice day.